Good morning dear students, आप सभी का प्लस टू अकाउंटेंसी की क्लास में स्वागत है। हम डिस्कस कर रहे थे chapter four admission of a partner, साझेदार का प्रवेश। आज के इस पार्ट में हम डिस्कस करेंगे revaluation of assets and liabilities, संपत्तियों तथा दायित्वों का पुनर्मूल्यांकन। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं रिवैल्यूएशन अकाउंट के बारे में, जो पुनर्मूल्यांकन खाता है उसके बारे में कि ये क्या होता है। At the time of admission of a new partner, a revaluation account is prepared for the revaluation of assets and liabilities. साझेदारी फर्म में नए साझेदार के प्रवेश के समय संपत्तियों एवं दायित्वों के मूल्य में आवश्यक समायोजन करने के लिए पुनर्मूल्यांकन खाता बनाया जाता है। तो जो पार्टनरशिप फर्म होती है उसमें जब नए पार्टनर को क्या होता है, प्रवेश मिलता है, तो उस दशा में एसेट्स एंड लाइबिलिटीज़ का रिवैल्यूएशन किया जाता है। तो इससे रिलेटेड जो भी एडजस्टमेंट होती है उसको रिवैल्यूएशन अकाउंट में क्या किया जाता है, बताया जाता है। This is also known as profit and loss adjustment account. इसे लाभ हानि समायोजन खाता भी कहते हैं। अब क्यों कहते हैं इसे profit and loss adjustment account? क्योंकि जो रिवैल्यूएशन अकाउंट है उसमें हम रिवैल्यूएशन करते हैं एसेट एंड लाइबिलिटीज़ का। तो जब हम एसेट्स एंड लाइबिलिटीज़ का रिवैल्यूएशन करेंगे तो उससे क्या होगा, उससे या तो एसेट्स की वैल्यू इंक्रीज होगी या डिक्रीज होगी। वैसे या तो लाइबिलिटीज़ की वैल्यू इंक्रीज होगी या तो क्या होगी, डिक्रीज होगी। तो उससे जो फर्म है उसको या तो प्रॉफिट मिलेंगे या तो क्या मिलेंगे, लॉस। तो उन्हीं को ही हम क्या करते हैं, रिवैल्यूएशन अकाउंट में बताते हैं। तो इसलिए जो रिवैल्यूएशन अकाउंट है वो profit and loss adjustment account भी है, उस, उसके नाम से भी जाना जाता है। This is a nominal account in nature. इस खाते को अवास्तविक खाता माना जाता है। तो इसकी जो नेचर है वो नॉमिनल अकाउंट की है, अवास्तविक खाते की है। तो आपको पता है, प्लस वन में आपने पढ़ा है कि नॉमिनल अकाउंट में क्या आते हैं, profit and loss, income and gains. तो इसमें भी रिवैल्यूएशन अकाउंट में भी हम संपत्तियों और दायित्वों के मूल्यांकन से होने वाली हानि और लाभों को बताते हैं। तो इसलिए इसका भी कौन सा अकाउंट है, नॉमिनल अकाउंट है। तो रिवैल्यूएशन अकाउंट का कौन सा अकाउंट है, नॉमिनल। तो हमने डिस्कस कर लिया रिवैल्यूएशन अकाउंट के बारे में। अब हम जानते हैं format, format of revaluation account, पुनः मूल्यांकन खाते का प्रारूप कैसे होता है। तो इसके जो लेफ्ट हैंड साइड है वो डेबिट साइड होती है, राइट हैंड साइड क्या होती है, क्रेडिट साइड होती है। और ये टी शेप में रहता है, जैसे कि आपको पता लग रहा है।
तो लेफ्ट हैंड साइड में पर्टिकुलर अमाउंट और राइट हैंड साइड में भी क्या रहता है, पर्टिकुलर अमाउंट। तो लेफ्ट हैंड साइड में हम बताते हैं रिवैल्यूएशन अकाउंट, क्योंकि नॉमिनल है तो जो हमारे को लॉस है वो आता है डेबिट साइड में इसकी, और जो प्रॉफिट है वो इसकी कहाँ आता है, क्रेडिट साइड में आता है। तो सबसे पहले है to decrease in the value of assets. जब संपत्ति के मूल्य में क्या आती है, कमी, तो इससे क्या हो रहा है, नुकसान हो रहा है फर्म को, क्योंकि जो एसेट्स खरीदी थी उनकी वैल्यू कम हो गई, तो इसलिए उनको रिवैल्यूएशन अकाउंट की कहाँ बताएंगे, डेबिट साइड में। तो हमने तीन एग्जाम्पल लिए हुए हैं, एक प्लांट, मशीनरी एंड स्टॉक। तो इनकी वैल्यू में कमी आई है तो हमने इनको यहाँ लिख देंगे डेबिट साइड में। और उसके बाद जो सेकंड है, सेकंड जो लॉस है वो है to increase in the value of liabilities. जब हमारी लाइबिलिटीज़ बढ़ जाती है, पहले हमने कम पेमेंट करनी थी, अब पेमेंट देने के लिए काफ़ी ज़्यादा हो गई है, तो इसका मतलब हमारे लिए क्या है, लॉस। तो इसको भी हम जो रिवैल्यूएशन अकाउंट है उसकी डेबिट साइड में बताते हैं। इसके बाद थर्ड आ जाता है अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटीज़। तो कई बार ऐसे लाइबिलिटीज़ भी होती हैं, देनदारी होती हैं जो हम भूल गए होते हैं, वो हमने रिकॉर्ड में ना नहीं रखी होती है। जब हमारे को पता चलता है तो अब ये भी हमारी लाइबिलिटीज़ है, तो हमारे लिए क्या हो जाएगा, लॉस। तो इसको भी हम जो रिवैल्यूएशन अकाउंट है उसकी डेबिट साइड में बताते हैं। अब चलते हैं हम क्रेडिट साइड में। तो क्रेडिट साइड किसकी है, इनकम की। तो सबसे पहले इनकम है by increase in the value of assets. जब संपत्ति के मूल्य में क्या आती है, वृद्धि, तो जो हमने एसेट्स खरीदी थी अब उनकी वैल्यू क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। तो इसमें हमने जो एसेट्स वही ली हुई है, जैसे प्लांट, मशीनरी एंड स्टॉक, हमने ऐसा माना हुआ है कि इनका मूल्य क्या हुआ है, बढ़ा हुआ है। तो जितने से मूल्य जो है बढ़ा हुआ रहेगा उसी को हम जो हमारा अमाउंट है उसमें रुपीस करके क्या करेंगे, ये लिखेंगे। इसके बाद अब एक और फ़ायदा क्या होता है, by decrease in the value of liabilities. जब जो लाइबिलिटीज़ है उसकी वैल्यू में क्या आती है, कमी, तो हमारे लिए वो अच्छी बात रहती है। तो जितने से कमी आई है उसको भी हम क्या करते हैं, रिवैल्यूएशन अकाउंट के क्रेडिट साइड में बताते हैं। तो हमने एग्जांपल ली है क्रेडिटर्स एंड बिल्स पेएबल। तो जो जो लाइबिलिटीज़ रहेगी जिसकी वैल्यू कम रहेगी तो आपने उसको रिवैल्यूएशन अकाउंट के किस तरफ, क्रेडिट साइड में बताना है। इसके बाद आ जाता है अनरिकॉर्डेड एसेट्स। तो कुछ एसेट्स ऐसी होती हैं जो आपने रिकॉर्ड नहीं की हुई होती है, जब बाद में आपको पता चलता है तो ये आप लिए, आपके लिए प्रॉफिट की बात है, तो उसको भी रिवैल्यूएशन अकाउंट की क्रेडिट साइड में बताया जाता है। फिर हम जो है इनका बैलेंसिंग करते हैं। If credit side is more than debit side तो हमारे को रिवैल्यूएशन प्रॉफिट होते हैं, and when the debit side is more than the credit side तब हमारे को क्या होते हैं, लॉस होते हैं, रिवैल्यूएशन लॉस या रिवैल्यूएशन प्रॉफिट।
तो उनको हम पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में क्या कर देते हैं, ट्रांसफ़र। तो सबसे पहले आप डेबिट साइड में आ जाओ, तो डेबिट साइड में ज़रूरत है बैलेंसिंग फिगर की, इसका मतलब हमारा क्रेडिट साइड क्या है, ज़्यादा, तो हम लिख देंगे to capital account in case profit. और जो ओल्ड पार्टनर हैं, हमने ऐसा माना है कि टू पार्टनर है तो एज के कैपिटल में बीज के कैपिटल में जो प्रॉफिट होंगे वो यहाँ पर डाल दी जाएंगे और यहाँ से उनके खातों में क्या कर दिया जाएगा, कैपिटल अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा। और अगर क्या हो गया है, लॉस हुआ है, डेबिट साइड ज़्यादा है तो क्रेडिट साइड में बैलेंसिंग फिगर आएगा, तो हम लिखेंगे by capital account in case loss, और जो ए है उसका ए के कैपिटल में, बी का बी के कैपिटल में ऐड हो जाएगा और उनके कैपिटल अकाउंट में ले जाएंगे और उनके कैपिटल अकाउंट क्या हो जाएगा, डेबिट। प्रॉफिट से कैपिटल अकाउंट क्रेडिट होती है और लॉस हो उनसे कैपिटल अकाउंट क्या होती है, डेबिट। तो हमने जान लिया फॉर्मेट ऑफ रिवैल्यूएशन अकाउंट। अब हम जानते हैं जनरल एंट्रीज के बारे में। तो journal entries for revaluation of assets and liabilities, पुनः मूल्यांकन खाते के लिए रोजनामचा प्रविष्टियां अब क्या क्या होती है। तो फर्स्ट है for increase in the value of assets, संपत्तियों के मूल्य में वृद्धि होने पर। तो जब एसेट्स की वैल्यू क्या होती है, बढ़ जाती है, तो हमारे लिए किसकी बात है, प्रॉफिट की, ठीक है। तो इसमें क्या एंट्री होगी, assets account debit to revaluation account, ये एंट्री हो जाएगी, क्योंकि प्रॉफिट है तो रिवैल्यूएशन को कर दिया जाएगा क्रेडिट, अगर लॉस है तो रिवैल्यूएशन को कर दिया जाएगा डेबिट। तो अब आपने नरेशन में लिखनी है ब्यौरा कि ये क्या हुआ, तो being value of assets increased, तो यहाँ मैंने लिखा है बाय नेम, तो आपने नाम भी लिखना है किन किन एसेट्स की वैल्यू में इंक्रीज हुई है। तो हमने एग्जाम्पल में माना था फॉर्मेट में प्लांट मशीनरी एंड स्टॉक, तो हम लिखेंगे बीइंग वैल्यू ऑफ प्लांट और उसके बाद हमने माना था मशीनरी एंड स्टॉक इंक्रीज्ड, तो ये नरेशन हो जाएगी, ठीक है। अब सेकंड जो है for decrease in the value of assets, संपत्तियों के मूल्य में कमी होने पर, तो जब एसेट्स की वैल्यू में कमी आएगी तो हमारे लिए क्या हो जाएगा, लॉस, तो एंट्री क्या बन जाएगी। तो आपको बोला मैंने प्रॉफिट हो तो रिवैल्यूएशन क्रेडिट, लॉस हो तो रिवैल्यूएशन को डेबिट, तो रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट और टू आप कर देंगे एसेट्स, ठीक है। और इसमें जो नरेशन है वो क्या लिखेंगे, being value of assets by name, जो हमने ली हुई है प्लांट मशीनरी एंड स्टॉक, तो being value of plant comma machinery and stock decreased, ठीक है, ये बन गई decrease in the value of assets. अब थर्ड में देखते हैं for increase in the value of liabilities, दायित्वों के मूल्य में वृद्धि होने पर। तो जब हमारी लाइबिलिटीज़ बढ़ती है, देनदारियां बढ़ती है, तो हमारे लिए क्या होता है, लॉस। तो उस दशा में आपको बोला कि लॉस हो तो रिवैल्यूएशन को डेबिट, प्रॉफिट हो तो रिवैल्यूएशन को क्रेडिट, तो यहाँ हो जाएगा revaluation account debit to liabilities account. अब इसमें नरेशन क्या लिखेंगे, बीइंग वैल्यू ऑफ लाइबिलिटीज, यहाँ पर भी बाय नेम इंक्रीज, तो हमने लाइबिलिटीज कौन कौन सी माननी थी, क्रेडिटर्स एंड बिल्स पेएबल, ठीक है। तो आपको भी क्वेश्चन में जो जो होगी वो आपने नाम लिखते जाने हैं। अब फोर्थ देखते हैं, for decrease in the value of liabilities, दायित्वों के मूल्य में कमी होने पर।
तो जब लाइबिलिटीज जो है हमारी कम हो जाती है तो हमारे लिए अच्छी बात होती है, प्रॉफिट की बात होती है, तो एंट्री हो जाएगी liabilities account debit to revaluation account. अब हम नरेशन क्या लिखेंगे, being value of liabilities by name decrease. तो नेम आपको हमने क्या कर दिया इसके बता दिए थे कि एक क्रेडिटर्स, बिल्स पेबल और इनकी वैल्यू में क्या आ गई, कमी। तो ये हमने मतलब अभी जो है एंट्री की फोर जनरल एंट्रीज। अब अगली देखते हैं जनरल एंट्रीज। तो फिफ्थ नंबर पे हैं general entries for unrecorded assets, स्थिति विवरण में ना दिखाई गई संपत्तियों के लिए। तो कई बार ऐसा होता है कि हम एसेट्स को रिकॉर्ड करना भूल जाते हैं और जब हमारे को बाद में पता चलता है तो ये एसेट्स है कि हमारे नाम की एसेट्स भी है, तो हमारे लिए क्या है, अच्छी बात है, प्रॉफिट की बात है। तो आपको मैंने बोला कि प्रॉफिट की बात तो रिवैल्यूएशन को कर देना क्रेडिट, और बाकी जिस कारण वो हुआ है उसको डेबिट, तो हम कर देंगे assets account debit to revaluation account. अब इसमें नरेशन क्या लिखेंगे, being unrecorded assets taken into account. तो अनरिकॉर्ड थी वो हमने अकाउंट में क्या कर दी, लिख ली, तो ये हो गई हमारी फिफ्थ एंट्री। अब सिक्स देखते हैं, फॉर अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटीज, स्थिति विवरण में ना दिखाए गए दायित्वों के लिए। तो अगर हम लाइबिलिटीज़ नहीं बताते हैं, हमारे को पता नहीं था लेकिन हमारे को बाद में लग जाता है पता कि हमारी लाइबिलिटीज़ है, तो हमारे लिए क्या हो जाएगा, लॉस। तो लॉस होगा तो हम रिवैल्यूएशन को करेंगे डेबिट। तो बन गई entry revaluation account debit to liabilities account, और इसमें नरेशन का लिखेंगे being unrecorded liabilities taken into account. Unrecord थी, अब हमने इसको टेकन कर दिया अकाउंट में। अब इसके बाद सेवन्थ में आ जाता है फॉर प्रॉफिट ऑन रिवैल्यूएशन, पुनः मूल्यांकन से लाभ होने पर लिखा। तो जब हमारे को प्रॉफिट हो रहा है तो जनरल एंट्री बन जाएगी revaluation account debit to old partners capital account. जो पुराने साझेदार हैं उनको ही मतलब इसका हिस्सा मिलेगा, नए को नहीं मिलेगा। और नरेशन लिखेंगे being profit on revaluation credited to old partners capital account in old profit sharing ratio. तो ये किसमें बंटेंगे, ये बंटेंगे पुराने पार्टनर में और पुराने प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में। अब अगर इनकेस लॉस है तो एट्थ एंट्री होगी फॉर लॉस ऑन रिवैल्यूएशन, पुनः मूल्यांकन से हानि होने पर लेखा। अगर लॉस हो जाता है तो एंट्री बनेगी old partners capital account debit और टू रिवैल्यूएशन अकाउंट। इसमें नरेशन बनेगी being loss on revaluation debit to old partner capital account in their old profit sharing ratio. तो इस हिसाब से जो है जनरल एंट्रीज जो है ये बनेगी। तो जब प्रॉफिट है तो कैपिटल हमारे क्रेडिट हो जाएगी, बढ़ जाएगी, लॉस है तो कैपिटल क्या हो जाएगी, माइनस हो जाएगी। ठीक है, प्रॉफिट में कैपिटल बढ़ेगी और लॉस में मतलब माइनस हो जाएगी। माइनस का मतलब डेबिट और प्लस का मतलब क्रेडिट। तो अब हम जानते हैं format of memorandum revaluation account के।
तो format of memorandum revaluation account, memorandum पुनर्मूल्यांकन खाते का प्रारूप। तो इसमें आपको पिछले पार्ट में मैंने बता दिया था कि जो मेमोरेंडम रिवैल्यूएशन अकाउंट है, फर्स्ट पार्ट इसका रिवैल्यूएशन अकाउंट की तरह ही रहता है और सेकंड पार्ट जो है फर्स्ट पार्ट का बिल, बिल्कुल उल्टा रिवर्स मतलब हो जाता है। तो देखते हैं हम, तो इसका भी फर्स्ट पार्ट में जैसे जो है डेबिट जो है लेफ्ट हैंड साइड की होती है और राइट हैंड साइड की क्या होती है क्रेडिट। तो ये इसका फॉर्मेट बन गया। और डेबिट साइड में हम वही जो हमारे को क्या होता है लॉस, ठीक है। तो लॉस कब होता है, जब एसेट्स की वैल्यू डिक्रीज होती है और लाइबिलिटीज़ की वैल्यू क्या होती है इंक्रीज या अनरिकॉर्ड लाइबिलिटीज़ आती है, ठीक है। तो इसके बारे में हमने पीछे भी जान लिया अभी रिवैल्यूएशन अकाउंट जब सीखा। और क्रेडिट साइड में क्या जाता है हमारे प्रॉफिट, प्रॉफिट कब होते हैं जब एसेट्स की वैल्यू इंक्रीज हो जाती है या लाइबिलिटीज़ की वैल्यू क्या हो जाती है डिक्रीज, या हमारी कोई ऐसी एसेट थी जो हमने रिकॉर्ड नहीं की थी उसका हमारे को पता चलता है। अब यहाँ पर एक बात ध्यान देने योग्य है कि इसका जो प्रॉफिट और लॉस आता है, रिवैल्यूएशन प्रॉफिट और लॉस, ये पुराने पार्टनर्स को ही पहले पार्ट का मिलता है और ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशो, तो ये भी हमने लिख दिया नीचे, ओल्ड प्रॉफिट जो है शेयरिंग रेशो में इनको बांट दिया जाता है। अगर प्रॉफिट है तो ओल्ड पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में क्रेडिट कर देते हैं, अगर लॉस है तो ओल्ड पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट को उन लॉस के अमाउंट से क्या कर दिया जाता है, डेबिट कर दिया जाता है। और सेकंड पार्ट इसका बिल्कुल उल्टा होता है, तो उसको भी हम देख लेते हैं। तो जो सेकंड पार्ट है format of memorandum valuation account, तो सेकंड पार्ट में इसका उल्टा हो जाएगा। तो जो फर्स्ट पार्ट में हमारे प्रॉफिट थे वो सेकंड पार्ट में हमारे जो हैं लॉस बन जाएंगे, और जो फर्स्ट पार्ट में लॉस थे वो सेकंड पार्ट में क्या बन जाएंगे, प्रॉफिट बन जाएंगे, ठीक है। तो ये उल्टा हो जाएगा, प्रॉफिट वाले लॉस और लॉस वाले क्या बन जाएंगे, प्रॉफिट बन जाएंगे। फिर अब इसमें एक बात यहाँ इम्पोर्टेंट है कि सेकंड पार्ट में भी उतने ही अमाउंट आएगा। जैसे अगर फर्स्ट पार्ट में हमारे को ऐसे एग्जांपल बताता हूँ, टेन थाउजेंड के रिवैल्यूएशन के प्रॉफिट थे, तो सेकंड पार्ट में हमारे को टेन थाउजेंड के ही लॉस आएंगे, और अगर फर्स्ट पार्ट में हमारे को लॉस निकले हैं टेन थाउजेंड के, तो इस पार्ट में क्या आएंगे, प्रॉफिट आएंगे। तो अब हम क्या करेंगे, जो पुराना जो फर्स्ट पार्ट है उस वो जो प्रॉफिट है वो बंटेगा सिर्फ ओल्ड में ही, और ये जो नया जो है ये सभी पार्टनर में क्या होगा, बंटेगा, ठीक है। और in new profiting sharing ratio, इसमें नए पार्टनर्स को भी क्या किया जाएगा, शामिल किया जाएगा।